Hello students, welcome back to this channel. आज इस वीडियो लेक्चर में हम करने वाले हैं चैप्टर नंबर टू। बेसिकली बच्चों चैप्टर का नाम है portfolio construction and selection. Portfolio construction मतलब पोर्टफोलियो बनाना और पोर्टफोलियो सेलेक्ट करना। इससे पहले वाले चैप्टर में हम पढ़ चुके हैं पोर्टफोलियो क्या होता है, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट क्या होता है, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का प्रोसेस क्या होता है, डाइवर्सिफिकेशन के क्या इंपॉर्टेंस है, ये सारी चीज़ें हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। आज इस चैप्टर में बेसिकली हम अप्रोचेस पढ़ने वाले हैं कि कैसे हम पोर्टफोलियो को बना सकते हैं। तो पोर्टफोलियो का मतलब जैसा कि आप सबको पता है, portfolio is a combination of various securities. जब हम बहुत सारी सिक्योरिटीज में पैसा लगाते हैं at a certain point of time, उसको हम बोलते हैं पोर्टफोलियो। तो आज हम सीखेंगे कि पोर्टफोलियो को एक्चुअली हम कंस्ट्रक्ट कैसे करते हैं। तो इसके लिए दो अप्रोचेज होती हैं, एक होती है ट्रेडिशनल अप्रोच, एक होती है हमारी मॉडर्न अप्रोच। ट्रेडिशनल अप्रोच होती है, एक मॉडर्न अप्रोच का मतलब भी आपको पता होगा जो थोड़ी मॉडर्न है। अब ट्रेडिशनल अप्रोच में हम क्या करते हैं, हम सिर्फ उसी जगह इन्वेस्ट करते हैं जहाँ हमें लगता है कि हमें रिटर्न ज़्यादा मिल रहा है। बाकी फैक्टर्स को इग्नोर करके हम सिर्फ यही देखते हैं कि जहाँ हमें रिटर्न मिल रहा है वहीं हमें पैसा लगाना है और रिस्क हमारा कम से कम हो और रिटर्न हमारा नॉर्मल हो। जैसा कि इसमें लिखा हुआ है, investor needs are evaluated in terms of return and capital appreciation. हम सिर्फ कैपिटल एप्रिसिएशन और रिटर्न्स को देखते हैं, ये देखते हैं कि रिस्क हमारा लो होना चाहिए। रिस्क, हम सिर्फ रिस्क कंसिडर करते हैं, हम systematic risk, non systematic risk को नहीं कंसिडर करते। अब ये सिस्टमैटिक और नॉन सिस्टमैटिक रिस्क क्या होता है वो भी हम आगे आने वाली वीडियोज में देखेंगे, बट थोड़ा सा ब्रीफ के लिए मैं आपको बता दूं, सिस्टमैटिक रिस्क होता है जो हमारे बिल्कुल कंट्रोल में नहीं होता है, नॉन सिस्टमैटिक रिस्क होता है जो हमारे कंट्रोल में होता है, जो कंपनी के हाथों में होता है, जो बिजनेस के हाथों में होता है। तो इसमें हम रिस्क को डिवाइड नहीं करते, हम सिर्फ नॉर्मल रिस्क की बात करते हैं और सिक्योरिटीज़ को हम सेलेक्ट करते हैं। इसमें सिक्योरिटीज़ की स्पेलिंग गलत है, सिक्योरिटीज़ को हम सेलेक्ट करते हैं सिर्फ रिस्क एंड रिटर्न के बेसिस पे और किसी फैक्टर को कंसिडर हम नहीं करते। और अगर डाइवर्सिफिकेशन भी हम करते हैं ना तो सिर्फ सिक्योरिटीज़ की क्लासेस के बेसिस पे, चलो इक्विटी में लगा दिया, इसमें लगा दिया, इसमें नॉर्मली इंडस्ट्री वाइज डाइवर्सिफिकेशन, इस तरह से डाइवर्सिफिकेशन नहीं की जाती है। तो ट्रेडिशनल अप्रोच मतलब क्या कि आप सिर्फ रिस्क और रिटर्न देख रहे हो, उसके अलावा आप बाकी फैक्टर्स को आप बिल्कुल कंसिडर नहीं कर रहे हो। अब कौन कौन से इसमें स्टेप्स होते हैं, देखो इन्वेस्टमेंट मैनेज, सॉरी आपने प्रोसेस पढ़ा होगा पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का, तो उसमें मैंने साफ साफ बता रखा है कि आपका प्रोसेस क्या है। तो ये उससे मिलता जुलता प्रोसेस है, अगर आप देखोगे तो, ध्यान से अगर आप देखोगे तो, तो सबसे पहला है एनालिसिस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट। कॉन्स्ट्रेंट मतलब क्या है, रुकावटें। कॉन्स्ट्रेंट मतलब क्या है, रेजिस्टेंसेस। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, कॉन्स्ट्रेंट्स को एनालाइज करते हैं कि जब हम, जैसे मैंने आपको क्लास में भी बताया है कि आप एक पोर्टफोलियो मैनेजर हो तो आपको ध्यान देना है अपने क्लाइंट के ऊपर कि आगे उनको फ्यूचर में पैसे की ज़रूरत पड़ सकती है या उनकी नीड्स क्या है या किसके, किस वजह से जो है हमारी इन्वेस्टमेंट में रुकावटें आती हैं, उन फैक्टर्स को हम पहले से ही कंसिडर कर सकते हैं। दूसरा है डिटर्मिनेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव्स। बिना ऑब्जेक्टिव्स के आप किसी की पोर्टफोलियो में पैसा नहीं लगा सकते हो। सपोज करो किसी का ऑब्जेक्टिव है सेफ्टी ऑफ इनकम, किसी का ऑब्जेक्टिव है हायर रिटर्न, तो आपको दोनों के हिसाब से पैसा लगाना पड़ेगा। जिसका ऑब्जेक्टिव सेफ्टी है उसका पैसा आप इक्विटी में ज़्यादा नहीं लगा सकते, और जिसका पैसा हायर रिटर्न है तो आप उसका ज़्यादा पैसा बॉन्ड में नहीं लगा सकते हो। तो it is very important to understand the objectives of your client और ऑब्जेक्टिव्स तुम्हारे खुद के, अगर तुम खुद के लिए इन्वेस्ट कर रहे हो तो। उसके बाद जो हमारा प्रोसेस आता है वो होता है selection of portfolio. Selection of portfolio का क्या मतलब है? फाइनली हमने देख लिया कि किस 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 चीज़ से हमें रुकावटें आ सकती हैं, हमारे ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। उसके बाद हम पोर्टफोलियो को सेलेक्ट करेंगे, अपनी कौन सी हमें कितना परसेंट पैसा इक्विटी में लगाना है, कितना परसेंट बॉन्ड में लगाना है, कितने की एफडी करानी है, कितने का क्या करना है। एफडी तो आप क्यों ही कराओगे, बट लेकिन हाँ, इसमें पोर्टफोलियो आप सेलेक्ट करते हो, आप परसेंटेज वाइज आप देखते हो किसमें कितना पैसा लगाना है, एंड then finally आप क्या करते हो, सिक्योरिटीज़ को सेलेक्ट करते हो, और सिक्योरिटीज़ को सेलेक्ट करने के बाद you analyse the risk and return, और उसके बाद आप क्या करते हो, इवेल्युएट करते हो। तो ये ज़्यादा, ये सारी चीज़ें मैं इतना डिटेल में इसलिए नहीं बता रही हूँ क्योंकि मैंने ये ऑलरेडी पहले चैप्टर में कंप्लीट करा दी है, ठीक है। <coughs> सॉरी, नेक्स्ट है हमारा <coughs> नेक्स्ट है हमारा, हाँ, यही सारी चीज़ें अब हमें थोड़ा डिटेल में दे रखी हैं जो मैंने आपको थोड़ा सा ब्रीफ में बताया था। यही सारी चीज़ें अब थोड़ा डिटेल में है कि हम जो है एनालिसिस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स का क्या मतलब है। एनालिसिस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट, जैसे कि मैंने आपको बताया कि रेजिस्टेंसेस जो होते हैं, जो रुकावटें होती हैं, हो सकता है कि फ्यूचर में आपको इनकम की ज़रूरत पड़ जाए, हो सकता है फ्यूचर में आपको पैसे की ज़रूरत पड़ जाए, हो, हो सकता है कि आप जो है सेफ्टी मेंटेन करके चलना चाहते हो अपनी जो भी प्रिंसिपल अमाउंट है, हो सकता है टाइम आपके लिए एक रुकावट हो, क्योंकि, क्योंकि ऐसा भी तो हो सकता है कि किसी को किसी के पास ज़्यादा टाइम नहीं है इन्वेस्टमेंट का, उसके पास जो है उसको सिर्फ पाँच छः साल इन्वेस्टमेंट करनी है और जो रिटर्न आएगा उससे अपना नया घर, नई बिल्डिंग जो भी है एक्स वाई जेड इन्वेस्टमेंट करनी है। तो कहने का मतलब ये है कि आपको कांस्टेंट, कांस्टेंट मतलब क्या है, something that restricts and that restrict someone और समथिंग, जैसे इनकम वगैरह। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। फाइनली हम ऑब्जेक्टिव्स डिटरमाइन करते हैं। ऑब्जेक्टिव्स आपके कुछ भी हो सकते हैं, higher return, growth of income, regularity of income, safety, liquidity. तो हर किसी पर्सन के अलग-अलग ऑब्जेक्टिव्स के हिसाब से you will invest. Next है आपका Selection ऑफ अ पोर्टफोलियो। देखो पोर्टफोलियो आपको क्या करनी है, फाइनली सेलेक्ट करनी है। तो पोर्टफोलियो क्या कर सकते हो आप, अलग-अलग तरह की पोर्टफोलियो सेलेक्ट कर सकते हो। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि आप कितना इक्विटी रखना है, कितना बॉन्ड रखना है, कितने का, वो एक्चुअली आपकी पोर्टफोलियो होती है। तो सबसे पहला इसमें क्या दे रखा है, सेफ्टी, सेफ्टी ऑफ प्रिंसिपल एंड एसेट मिक्स। कहने का क्या मतलब है कि जो उनका प्रिंसिपल अमाउंट है, जैसे मैंने अगर पाँच लाख रुपए लगाया है तो पाँच लाख रुपए मेरा प्रिंसिपल अमाउंट है, तो आप इसमें क्या कर रहे हो कि अपने प्रिंसिपल अमाउंट को सेव कर रहे हो। जैसे मेरा पाँच लाख रुपए मैंने लगाया तो मैं उसको, मुझे अगर ये चाहिए कि मेरा पाँच लाख रुपए कहीं बर्बाद नहीं होना चाहिए, तो मैं क्या करूँगी, ज़्यादा ऐसी जगह पैसा लगाऊँगी जहाँ मेरी इन्वेस्टमेंट जो है सेफ रहे। तो सेफ्टी ऑफ प्रिंसिपल का क्या मतलब है, जो आप अमाउंट लगा रहे हो ना उसको ऐसी जगह लगाओ कि आपको वो अमाउंट का एक रुपया भी इधर से उधर ना हो। तो आप कहाँ लगाओगे पैसा, डेट में ही लगाओगे ऑब्वियसली। दूसरा क्या है, regularity of income and asset mix. मतलब अगर आपको रेगुलरिटी ऑफ इनकम चाहिए, आपका मेन एम क्या है कि आपको रेगुलर इनकम चाहिए, आपको नहीं फर्क पड़ता हायर रिटर्न लोअर रिटर्न से, आपको रेगुलरिटी ऑफ इनकम चाहिए, तो आप सिक्सटी परसेंट पैसा डेट में लगाओगे कि आपकी फिक्स्ड इनकम आती रहेगी और फोर्टी परसेंट इक्विटी में लगा दोगे। अगर आपको ग्रोथ चाहिए, आपको जो है ना ही सेफ्टी से मतलब है ना ही रेगुलरिटी ऑफ इनकम से मतलब है, आपको ग्रोथ चाहिए, तो ग्रोथ के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा पैसा इक्विटी में लगाओगे और फिर कम से कम पैसा, हो सकता है सारा का सारा पैसा आप इक्विटी में लगा दो, हो सकता है सेवेंटी एट्टी परसेंट आप इक्विटी में लगा दो, बाकी आप डेट में लगा दो। तो कहने का मतलब क्या है कि अगर आपका गोल ग्रोथ है तो साठ से लेके सौ प्रतिशत पैसा आप कहाँ लगाओगे, आप लगाओगे इक्विटी में। तो अब यहाँ पे क्या किया आपने, पोर्टफोलियो वगैरह को सेलेक्ट किया, ठीक है। उसके बाद मेन क्या होता है, और, और भी है आपके ये, ये सब आप पढ़ सकते हो। कैपिटल, अगर आपका गोल कैपिटल एप्रिसिएशन है तो आप 90 से 100% पैसा, अगर आपका गोल याद रखना ग्रोथ और कैपिटल एप्रिसिएशन है तो आप अपना ज़्यादातर पैसा इक्विटी में लगाओगे और कम से कम पैसा आप डेट में लगाओगे। अगर आपका गोल जो है टैक्स सेविंग्स है तो आप ऐसी जगह पैसा लगाओगे जहां आपका टैक्स बचता हो, इंश्योरेंस में लगा दिया या कहीं जो है कहीं और मेडिक्लेम वगैरह का इंश्योरेंस ले लिया, तो ऐसी जगह पैसा लगाना जहाँ टैक्स बचता है। फिर अगर आपका जो मेन एम है वो लिक्विडिटी है तो आप शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट में पैसा लगाओगे, जैसे मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स है उसमें आप पैसा लगाओगे। तो कहने का मतलब ये है कि आपको पोर्टफोलियो सेलेक्ट करनी है अपनी ऑब्जेक्टिव्स अपने कॉन्स्ट्रेंट्स के हिसाब से। उसके बाद आता है Selection of securities. Finally आप सिक्योरिटीज़ को सेलेक्ट करोगे तो सिक्योरिटीज़ को सेलेक्ट करने के लिए आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस है कि आप मार्केट को एनालाइज कर सकते हो और इंडस्ट्री को एनालाइज कर सकते हो, कंपनी को एनालाइज कर सकते हो। देखो ऐसा तो है नहीं कि आप जाओगे चलो इस कंपनी की सिक्योरिटी ले लेते हैं, इसकी ले लेते हैं, उसकी ले लेते हैं, ऐसा तो नहीं होगा। सबसे पहले आपको ये देखना पड़ेगा कि कौन सी इंडस्ट्री में, कौन सी मार्केट में मुझे ज़्यादा प्रॉफिट मिल रहा है। मार्केट का सिनेरियो आपको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि मार्केट जो है डिप्रेशन में है, रिसेशन में है, ग्रोथ स्टेज में है, जीडीपी कैसा है। तो ये सारे पहले आप मार्केट को एनालाइज करोगे। आपको पता है भैया मार्केट इकोनॉमी डूब रही है, लोग यहाँ डिप्रेशन में जा रहे हैं, आप सोचोगे पैसा लगाने का। देखो सबकी अलग-अलग स्ट्रैटेजीज होती है पैसा लगाने की, तो आप अपने हिसाब से मार्केट को एनालाइज करोगे। अगर आपको लगेगा कि हाँ मेरे फेवर में है मार्केट तो ही आप पैसा लगाओगे, वरना आप नहीं लगाओगे। उसके उसके बाद है इंडस्ट्री एनालिसिस। इंडस्ट्री एनालिसिस का क्या मतलब है कि आप इंडस्ट्री, अलग-अलग तरह की इंडस्ट्री होती है, जैसे फॉर एग्जांपल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री हो गया, या फिर सॉरी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री हो गया, फूड इंडस्ट्री हो गया, IT industry हो गया। अब आप ये देखोगे कि यार कौन सी इंडस्ट्री में ज़्यादा फायदा होगा, और फाइनली उसके बाद आप क्या करोगे, कंपनी को एनालाइज करोगे। जैसे फॉर एग्जांपल आपने मार्केट में देखा कि चलो हम पैसा लगा सकते हैं, जो ये ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है ये ज़्यादा ग्रो कर रही है, तो आप फिर ये डिसाइड करोगे यार मारुति में पैसा लगाएं, कहाँ पैसा लगाएं। I hope आपको ये समझ में आया होगा। सिक्योरिटीज़ को आप सेलेक्ट करते हो, सिक्योरिटीज सेलेक्ट करने के बाद आप बॉन्ड्स भी सेलेक्ट कर सकते हो, स्टॉक भी सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद आप क्या करते हो, रिस्क एंड रिटर्न को एनालाइज करते हो। देखो हो सकता है आपको लार्जर रिटर्न मिले, हो सकता है आपको स्मॉलर रिटर्न मिले। अगर आप लार्जर रिटर्न चाहते हो तो you have to take risk, अगर आप स्मॉलर रिटर्न चाहते हो तो you will not required to take risk. तो आपका आप रिस्क एंड रिटर्न देखोगे कि यार किस, कितने रिस्क पे मुझे कितना रिटर्न मिल रहा है और कितने रिटर्न पे मेरा कितना रिस्क हो रहा है। उसके बाद तो जैसे इसमें लिखा हुआ है, an individual prefer larger to smaller return from securities and investor has to take risk to achieve larger to smaller returns. मतलब कि आपको रिस्क लेना पड़ता है, आप प्रेफर करते हो लार्जर रिटर्न्स बट आपको उसके लिए रिस्क भी चल लेना पड़ेगा। अ, ऐसा लिखा नहीं हुआ, ऐसा मैं आपको खुद बता रही हूँ। फिर आगे क्या है, the ability to achieve higher returns depend on the, हाँ देखो नेक्स्ट लाइन में ये लिखा हुआ है कि आप हायर रिटर्न तभी अचीव कर सकते हो जब आप हायर रिस्क लोगे, ठीक है। रिस्क अलग अलग तरह का हो सकता है। नेक्स्ट है फाइनली, फाइनली फिर आप अपना पैसा लगा दोगे, अ, पैसा लगाओगे आप जो भी आपने चूज किया है वहां पे, और फिर टाइम टू टाइम उसको क्या करते रहोगे, इवेल्युएट करते रहोगे। देखो इवेल्युएट करने के दो तरीके हैं, एक तो है प-, प-, अ, इसमें परफॉर्मेंस अप्रेजल और रिवीजन, दो तरीके नहीं है बट इसके अंदर ये दो चीजें आती हैं। अब पोर्टफोलियो इवेल्युएशन का मतलब क्या होता है? पोर्टफोलियो इवेल्युएशन का मतलब ये होता है कि आप कंपेयर करते हो, आपने सोचा था कि मुझे इतने परसेंट रिटर्न मिलेगा, एक्चुअली में उतना परसेंट रिटर्न मिला है कि नहीं मिला, वो चीज़ें आप देखते हो, वो होता है आपका perform, portfolio evaluation. Refer to evaluation of a performance of the portfolio. It is essentially the process of comparing the return earned on a portfolio. तो कहने का मतलब यही है कि आपको जो है अपनी परफॉर्मेंस देखनी पड़ती है, परफॉर्मेंस कंपेयर करनी पड़ती है कि जितनी आप चाहते थे उतनी है या नहीं है। उसके बाद पोर्टफोलियो रिवीजन का मतलब क्या होता है कि आपने इवेल्युएट कर लिया कि, अ, क्या परफॉर्मेंस चल रही है, उसके बाद अगर आपको लगता है कि कुछ और एसेट्स आपको घटाने हैं या बढ़ाने हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, portfolio revision. The process of adding of more assets in an existing portfolio is called portfolio revision. ठीक है, आप कुछ चीजें हटाते बढ़ाते हो उसको अपनी एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो में, उसको हम क्या बोलते हैं, पोर्टफोलियो रिवीजन। तो I hope आपको ये समझ में आ रहा होगा कि सबसे पहले हम अपने कॉन्स्ट्रेंट को एनालाइज करते हैं, फिर हम ऑब्जेक्टिव्स को देखते हैं, फिर उसके बाद कहीं जाके हम पोर्टफोलियो उसको सेलेक्ट करते हैं, फिर उसमें हम अब एक्चुअली में देखते हैं कि कौन सी सिक्योरिटी सेलेक्ट करनी है, रिस्क एंड रिटर्न को एनालाइज करते हैं, फिर हम अपने फंड्स को एलोकेट करते हैं, इवेल्युएट करते हैं, जिसके अंदर परफॉर्मेंस इवेल्युएशन वो पोर्टफोलियो रिवीजन भी आता है, ठीक है। अब कुछ फी, फीचर्स है ट्रेडिशनल पोर्टफोलियो के। देखो ट्रेडिशनल पोर्टफोलियो जो है वो जनरली रिटर्न के ऊपर, कैपिटल गोल्स के ऊपर है, ठीक है। हर एक सिक्योरिटी को हम इंडिविजुअली इवेल्युएट करते हैं कि हम फलाना कंपनी में पैसा लगा रहे हैं तो कितना रिस्क एंड रिटर्न होगा। सिर्फ हम इसमें सिर्फ हम इसमें रिस्क एंड रिटर्न ही देखते हैं और रिस्क में भी हम सिर्फ टोटल रिस्क देखते हैं, ये सिस्टमैटिक और अनसिस्टमैटिक रिस्क नहीं देखते हैं। इसमें जो है ट्रेडिशनल मेथड फॉलो होता है डाइवर्सिफिकेशन का कि सिक्योरिटी वाइज आप डाइवर अलग अलग जगह पैसा लगा दो, सिर्फ रिस्क एंड रिटर्न। बेसिकली इसका मैं अगर क्रस बताऊँ तो रिस्क एंड रिटर्न देख के जहाँ पैसा लगाया जाता है उसको हम बोलते हैं traditional portfolio, sorry traditional method of portfolio construction. I hope आपको समझ में आ रहा होगा। ट्रेडिशनल पोर्टफोलियो मतलब पोर्टफोलियो मतलब combination of all the securities that are invested at a particular period of time. Traditional portfolio only risk and return are देकर are seen, total risk is seen. हम रिस्क एंड रिटर्न को मैच करके पैसा लगाते हैं। सबसे पहले हम एनालाइज करते हैं कॉन्स्टेंट, फिर ऑब्जेक्टिव्स, फिर उसके बाद हम सिलेक्ट करते हैं सिक्योरिटीज। सिक्योरिटीज सेलेक्ट करने के बाद फाइनली हम एनालाइज करते हैं कि कौन से उसमें पैसा लगाना है। उसके बाद उसके बाद फिर हम ऐसे risk assessment of risk and return and then allocation of funds and then finally valuation. तो now I will end this lecture. Next lecture में हम पढ़ेंगे modern approach to portfolio construction. So thank you so much guys for watching. Please like, share and subscribe.